बात करेंगे खबरों वाले शेयर्स की। हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर। शरद, गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले जो है aurobindo pharma फोकस में रहने वाला है और इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो पेंसिलिन की उनकी फैसिलिटी है उसकी कमीशनिंग स्टार्ट हो गई है। 250 मिलियन डॉलर का जो है टोटल कैपेक्स था और 15,000 जो टन है पर एनम उसकी उनकी कैपेसिटी है। अब ब्रोकरेजेस का मानना है कि जो इंक्रीमेंटल अर्निंग कंट्रीब्यूशन है वो लगभग 8 से लेकर 9 परसेंट तक आ सकती है और इम्पोर्टेंटली आप देखें तो एबिडा मार्जिन में भी 150 बेसिस पॉइंट्स का उछाल देखने मिल सकता है। आज 1 अप्रैल है, बहुत सारे चेंजेस आए हैं, कुछ स्टॉक स्पेसिफिक चेंजेस हमने पहले आपको बता दिए थे फ्राइडे को, लेकिन आज इंटरेस्टिंगली ओवर द वीकेंड जो है ALMM जो सोलर मॉड्यूल्स के लिए होती है वो अब लागू होने वाली है। अब ये है अप्रूव्ड मॉडल और मैन्युफैक्चरर्स, बेसिकली जो सोलर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स है उनके लिए पॉजिटिव होती है जो पैनल्स बनाते हैं। तो इसमें जो है tata power की आम टाटा सोलर है, BHEL है, स्मॉल कैप में इंसोलेशन एनर्जी है, तो ये एक टाइप से एक टाइप से पॉजिटिव जो है हम इन stocks के लिए मान सकते हैं। अब बात करें तो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट ये भी आया और हमारे ET Now Swadesh के खबर पे मुहर भी लगा है कि अब जो है स्टैम्प ड्यूटी या रेडी रेकनर रेट्स जो मुंबई और महाराष्ट्र में है वहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आने वाले, कोई बदलाव नहीं आएंगे, रेट्स वही रहने वाले हैं वित्त साल 2025 में भी। और इम्पोर्टेंटली ये जो stocks है जैसे कि गोदरेज मैक्रोटेक डेवलपर्स, कोल्टे पाटिल जो पुणे बेस्ड भी है, रेमंड, इन stocks में आज तेज़ी देखने मिल सकती है। इंडोस्टार कैपिटल फाइनेंस में कल अहम जो है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ब्लॉक डील हुई थी, जहां पे मधुसूदन केला प्रमोटेड एंटिटी जो है वहां पे देखे तो उन्होंने, उन्होंने जो है आप कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 7.6% रखा है स्टेक। metro ब्रांड्स के बारे में बात करें, उन्होंने जो है रिटेल और ट्रेड एग्रीमेंट के साथ जो है इम्पोर्टेंट करार कर दिया है क्रॉक्स इंडिया के साथ। अब ये ऑफकोर्स आपके वेस्टर्न और सदर्न स्टेट्स में रहने वाले हैं। अब अगर हम बात करते हैं mankind pharma के, यहाँ पे भी एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट आया है ईटी का। बिडिंग प्रोसेस होती है एक कंपनी सर्जिकल सप्लाईज के लिए हेल्थियम मेडटेक, उसको वो अक्वायर कर सकते हैं। एक पी फर्म एपेक्स पार्टनर्स इसके होल्डर हैं और इसकी वैल्यू लगभग एक बिलियन डॉलर्स है। हालांकि उनकी जो बातचीत होगी वो क्रिस कैपिटल के साथ हो रही है एक कंसोर्टियम में लेके। और अगर देखा जाए तो रेस में जो है ब्लैकस्टोन और केकेआर भी हैं। केपीआई ग्रीन भी फोकस में रहेगा। सीआईजी अप्रूवल आई है 55 सोलर पावर प्रोजेक्ट्स को लेके, जो 55 मेगावाट है उसको लेके। कैनरा बैंक में भी एक इम्पॉर्टेंट अप्रूवल आ गया है। यहाँ पे जो है इनिशिएट उन्होंने कर दिया है प्रोसेस, जहाँ पे वो अपनी 13% स्टेक जो बैंक की है वो जो है लिस्टिंग जो होगी कैनरा रोबेको एएमसी की, उसके ज़रिए जो है वो अप्रूवल प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। ऑफकोर्स लास्ट ईयर जो था ये अनाउंसमेंट आया था।
इंपॉर्टेंटली इन्फोसिस भी फोकस में रहेगा और कंपनी का बयान आया कि वो लगभग 6300 करोड़ की जो टैक्स रिफंड है जो प्रीवियस असेसमेंट ईयर्स की, वो जो है अब कंपनी रियलाइज़ कर सकती है। तो एक टाइप से बहुत बड़ा जो है न्यूज़ फ्लो है ये। garden reach shipbuilders के लिए भी जो है वित्त साल 2024 का एनुअल टर्नओवर के बारे में बात करें तो चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा गया है और जो ग्रोथ आई है वो तीस परसेंट के ऊपर आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो ये सारे stocks हैं जो आज दिन के रडार में फोकस में रह सकते हैं।
बिल्कुल, तो ढेर सारी खबरें हैं इसमें। इन्फोसिस जैसा stock आज फोकस में रहेंगे और इसके अलावा aurobindo pharma और tata power जैसे stocks भी आज के ट्रेडिंग सेशन में फोकस में रहेंगे, तो इन सब पर आज नज़र रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया शरद आपका ये पूरा एनालिसिस करने के लिए। तो ये कुछ खबरों वाले Shares हैं जो कि आज के ट्रेड में आज दिन भर आप नज़र रखिए।